तो मौनसून आने का वक्त है है, हर देश वासी को ये पता है कि जुन जुलाई भारी बारिश का मौसम होता है नगर दिगम के लोग हर साल बारिश से निपटने की तैयारी का दावा तो करते हैं लेकिन चंद घंटे की बारिश में उनके दावों की पोल खुल जाती है पंजाब के सिये भगवनमान के ग्रे जिले संगरूर से आई ये रिपोर्ट देखिये पानी पानी हो गया है लोगों में त्रही मा मचा हुआ है स्थानियों लोग कहते हैं कि संगरूर की ये समस्याद काफी पुरानी है सर को पर पानी में तैराकी करते बच्चे कहने को आप इसे मस्ती की तस्वीर भी कह सकते हैं लेकिन असल में ये एक शहर की बेवसी की तस्वीर है ये राजस्थान के रेगिस्तानी इलाके फटेपूर शिखावती की तस्वीर है चंद घंटे की बारिश के बाद फतेपूर शेखावटी का पस स्टेंट टापू में तबदीर हो गया तस्वीरे देखिए जल भराब से किस तरह रही माम मचा हुआ है फर्राटे से चलती गारियों के पहिये जाम हो गये हैं धकेल कर इन्हें पानी से निकाला जा रहा है राजस्थान का फतेपूर शेखावटी मौनसून के मौसम में हर साल ऐसी परशानियों का गवा बनता है पिछले हपते भी यहां से भारी जल भराब की तस्वीरे आई थी तप्ती गर्मी के लिए मशूर राजस्थान इन्दीनों मौनसूनी आफट से दो चार है लेकिन ये राहत आफट में तबदील हो गई है इकमगर जिले में बुदवार को हुई एक घंटे की बारिश में जिले को जलमग्र कर दिया सडके, गलिया, घर, दुकान, भोटल, बस, सब पानी-पानी हो गया देखिए सडकों पर पानी का क्या आलम है तमाम बाई के आधी डूगी हुई है एक घर के अंदर का हाल देखिए पानी ने पूरी तरह घर पर कबज़ा कर लिया है तिकमगर के एक होटल के अंदर की तश्वीर देखिए पूरा पानी-पानी है होटल के करमचारी पानी निकालने की कोशिश कर रहे है लेकिन पानी इतना ज्यादा है कि इसे निकालने में काफी वक्त लग गया मौसून का महीना है बारिश तो होगी लेकिन ये बारिश तो आफ़त वाली है शंगूर से वलवंत सिंग विक्की, बतेपूर शेखावटी से राकेश गुरजर, पिकमगर से शुधीर कुमार जैन के साथ आज तक भेरो